तो दोस्तों प्रश्नावली 1.1 का प्रश्न नंबर तीन कुछ इस तरह है, सॉरी ये तीन है, तो ये कुछ इस तरह है। तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच के बीच पांच परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों इससे पहले कि आपने हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा कि दो संख्याओं के बीच कैसे परिमेय संख्या निकालते हैं, तो आप देख लीजिएगा। और अगर आपको समझ में ना आए तो, अगर समझ में आ रहा तो फिर यही वीडियो से आप काम चलाइए। तो हल करते हैं दोस्तों और आपको साथ में समझाते जाते हैं। तो हल दोस्तों सबसे पहले लिख लेना है आपको जितने परिमेय संख्याओं के बीच मतलब परिमेय संख्या ज्ञात करना है। तो ये तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच के बीच बीच कितना, पांच परिमेय संख्या, पांच परिमेय संख्या। तो पांच परिमेय संख्या। अब हम जितनी ज्ञात करनी है दोस्तों, पांच करनी ना, तो पांच में एक जोड़ देंगे। कोई भी संख्या हो दोस्तों, जितना भी ज्ञात करना हो उसमें एक जोड़ देना है। और जोड़ने के बाद जो आए दोस्तों उसको उस संख्या के अंश और हर में क्या कर देना है, गुणा कर देना है। तो अब क्या करेंगे दोस्तों, तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच के अंश तथा हर में छः का गुणा करने पर गुणा करने पर तो गुणा कर देंगे। गुणा करते हैं दोस्तों तो तीन बटे पाँच गुणे छः बटे छः कर दो दोस्तों इसको। इसी तरह चार बटे पाँच के आंसर में भी छः बटे छः का मतलब छः का गुणा कर दो तो छः बटे छः हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ हम गुणा कर देते हैं डायरेक्ट, छः त्रिक अठारह और ये छः पंचे तीस और ये क्या हो जाएगा, छः चार को चौबीस और ये क्या हो जाएगा दोस्तों, छः पंचे तीस। तो अब इतनी अठारह और चौबीस के बीच में जो संख्या है उसे हम लिख देते हैं दोस्तों। तो क्या होगा अठारह और चौबीस के बीच में संख्या उन्नीस बटे तीस और क्या होगा दोस्तों उन्नीस बटा तीस और क्या होगा बीस बटा तीस, इक्कीस बटा तीस, इक्कीस बटा तीस, बाईस बटा तीस, चौबीस बट तेईस बटा तीस, चौबीस बटा तीस, ए सॉरी ये तो पाँच हो गए ना, इन दोनों के बीच की संख्या ढूंढना है, तो ना इनको लेना है ना इनको लेना है, इनके बीच में जो संख्या दोस्तों उन्हें लेना है। तो ये पांच संख्या है दोस्तों, एक दो तीन चार पाँच, यही है तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच के बीच की पांच परिमेय संख्या। तो दोस्तों इसे हम लिखेंगे आगे, अतः अतः तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच के बीच की बीच की पांच परिमेय संख्या संख्या उन्नीस बटे तीस, बीस बटे तीस, इक्कीस बटे तीस, बाईस बटे तीस, तेईस बटे तीस हैं। ये हो गया दोस्तों उत्तर। पेपर में आपको इसी तरह लिखना है दोस्तों और आपको पूरा पूरा नंबर मिलेंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।